हेलो दोस्तों, इस वीडियो में मैं आप लोगों को कैमरा को कैसे animate करते हैं उसके बारे में बताऊंगा और इसके कुछ टूल्स होते हैं उसके बारे में बताऊंगा। बहुत ही यूज़फुल टूल होते हैं। तो बेसिकली हम लोग कैमरा को कैसे animate करते हैं उसके बारे में हम लोग जानेंगे और किस तरीके का कैमरा हम लोग लगाते हैं एनिमेशन के लिए। तो पहले हम लोग सिंपल जो है क्रिएट के अंदर जाएंगे। यहाँ कैमरास का एक सेक्शन दिया हुआ है, इसके अंदर देखेंगे तो एक कैमरा है। सिंपल कैमरे के ऊपर हम लोग क्लिक करेंगे तो ये देखिए जो हमारा ग्रिड है उसके ऊपर हमारा एक कैमरा क्रिएट हो गया। आउटलाइनर में देखेंगे तो एक हमारा कैमरा क्रिएट हो गया। ये देखिए जो मेरा ग्रिड का पोजीशन है वहाँ पे जीरो जीरो पे हमारा जो है कैमरा क्रिएट हुआ। अब इसको हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पे जाएंगे, देखिए व्यू पोर्ट पे सेलेक्ट करेंगे और Frame Selection करेंगे तो ये जहाँ पे हमारा सेलेक्टेड जो ऑब्जेक्ट रहेगा उसको फ्रेम करेगा। तो देखिए यहाँ पे हमारा जो है कैमरा अभी क्रिएट हो चुका है। अब हम लोग पैनल में जाएंगे और कैमरा वन को सेलेक्ट करेंगे तो ये देखिए जहाँ पे हमारा कैमरा लगा हुआ है क्या दिखा रहा है उसके थ्रू हमें दिख रहा है, जो कैमरा देख रहा है उसके थ्रू हम लोग देख सकते हैं। तो इस तरीके से लुक थ्रू सेलेक्टेड ऑब्जेक्ट के अकॉर्डिंग हम लोग कैमरे को सेट करते हैं कि किस तरीके का हमारा जो फ्रेम है वो रहेगा। तो मैं इस तरीके से मैं फ्रेम बना लेता हूँ, अपना एक स्टार्टिंग जो फ्रेम है वो रख लेता हूँ। तो ये देखिए मेरा जो फ्रेम है इस तरीके से मैंने सेट कर लिया, ठीक है। अब उसके बाद हम लोग इसको animate करेंगे, ठीक है। इसकी एक प्रॉपर वैल्यू रख लेते हैं, जैसे मैं इसको टेन माइनस टेन कर लेता हूँ एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस को माइनस एट कर लेता हूँ। जो मेरा कैमरे का पोजीशन है सेट हो गया। अब मैं इस पर की कर लेता हूँ, सेलेक्ट करूँगा एट्रीब्यूट को और यहाँ पे देखेंगे तो की सेलेक्टेड, तो यहाँ पे पहला मेरा की फ्रेम हो गया और मैं animate कर लेता हूँ। एंड फ्रेम जो है मेरा वहाँ तक इसको डायरेक्शन में रखना है मेरे को, जिस तरीके से मेरे को कैमरा ले जाना है। देखिए इस तरीके से मैं रोटेट कर लेता हूँ और ट्रांसलेट कर लेता हूँ जहाँ तक जाना है, जिस पोजीशन को मेरे को हाईलाइट करना है। ये देखिए तो ये मेरा कैमरे का जो है पोजीशन हो गया, ठीक है। इस तरीके से मैं जो है कैमरे को animate कर लेता हूँ। ये देखिए प्ले जब करूँगा तो इस तरीके से जो है मेरा थोड़ा सा और मूव और रोटेट कर लेता हूँ। ये देखिए ये मेरा जो है कैमरा animate हो रहा है। तो मैं की फ्रेम और बढ़ा लेता हूँ, मेरे को कुछ फ्रेम्स की और ज़रूरत है। तो इस तरीके से हम लोग कैमरे को animate कर लेंगे, फॉलो करेंगे कैमरे को, ठीक है। ये देखिए ये मेरा एक कैमरे का जो है एनिमेशन हो गया। अब ग्राफ एडिटर के थ्रू हम लोग इसको क्या करेंगे, थोड़ा स्मूथ कर लेते हैं। अगर हमें स्मूथनेस चाहिए कि हमें किस तरीके का जो हमारा जो है फ्रेम चाहिए, जर्क आ रहा है, तो हम लोग की फ्रेम को अपने सेलेक्ट करेंगे और यहाँ से स्मूथ भी कर सकते हैं ग्राफ से। थोड़ा मैं और इसको रोटेट कर लेता हूँ, पोजीशन कर लेता हूँ, बेटर पोजीशन दे देता हूँ। देखिए इस तरीके से जो मेरा है कैमरे का एनिमेशन हो गया, ठीक है दोस्तों। अब इसमें एक प्रॉब्लम ये आती है कि हम सिंपल कैमरे के थ्रू अगर हम लोग रोटेट करते हैं तो उसमें क्या दिक्कत आती है कि अगर हम एक्स एक्सिस में रोटेट करते हैं तो प्रॉपर एक्स एक्सिस में नहीं जाता और एट्रीब्यूट हमारे जो हैं वो पूरे जो है animate होते हैं। तो उसको मैं नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा कि किस तरीके से हम लोग और भी तरीके से हम लोग रोटेट करेंगे। अब देखिए दोस्तों, जब मेरा कैमरा ब्लॉक हो चुका है कि मेरा एनिमेशन फाइनल हो चुका है कैमरे का, तो कैमरा जो मेरा है अब मूव ना हो। एक्सीडेंटली हमारा कैमरा कभी-कभी मूव हो जाता है, तो हम उसको क्या करेंगे, लॉक कर लेंगे। देखिए मैं लॉक कर दिया जब एनिमेशन को, तो ये देखिए मेरा ना कैमरा रोटेट हो रहा है ना मूव हो रहा है, ये जो है लॉक हो चुका है। ठीक है दोस्तों, ये बहुत ही यूज़फुल हमारा टूल होता है। अगर हमने कैमरे को लॉक कर दिया तो हमारा एनिमेशन जो है वो ख़राब नहीं होगा। अब यहाँ पे देखिए कैमरे की कुछ सेटिंग दे रखा है, किस तरीके से हम लोग कैमरे को अपने सेट कर सकते हैं। इसके जो बहुत से पैरामीटर्स हैं उसको हम लोग यूज़ करते हैं। ये देखिए यहाँ पे Film Gate और ये सब film mask, safe actions, safe title, film original और इसके बहुत से पैरामीटर्स दे रखे हैं। तो हमें जो भी पैरामीटर्स चाहिए वो उसको हम लोग इनेबल करके यहाँ से हम लोग अपने कैमरे को देख सकते हैं कि किस तरीके से मेरा कैमरा चल रहा है, क्या ऑप्शंस में चाहिए। ठीक है दोस्तों, इसको ऑन ऑफ करने के लिए होता है, करंट जो हमारा कैमरा है उसके लिए होता है। ये देखिए ये हमारा कैमरा एट्रीब्यूट है। तो यहाँ पे देखेंगे डेप्थ का हमारा जो एक डेप्थ ऑफ फील्ड दे रखा है कि जब मैंने इसको चेक किया तो ये मेरा पूरा ब्लर हो गया। इसको कैसे यूज़ करते हैं मैं नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा। ये भी बहुत ही पावरफुल टूल होता है। और ये हमारा बैकग्राउंड कलर है कि हमारा जब रेंडर होगा तो जो बैकग्राउंड होगा वो किस कलर में इन्वायरमेंट हमारा जो रेंडर होगा। बहुत से ऑप्शंस होते हैं। तो बेसिकली मैं जो इम्पोर्टेंट था कि कैमरे को कैसे animate करते हैं उसके बारे में मैंने बताया, और इसको लॉक कैसे करते हैं, इसकी फ्रेमिंग कैसे देखते हैं, इन सभी सेटिंग के बारे में मैंने आप लोगों को बताया। तो नेक्स्ट वीडियो में दोस्तों किस तरीके से पाथ पे कैमरा को animate करते हैं वो बताऊंगा। ये भी बहुत ही यूज़फुल हमारा टूल है। पाथ के अकॉर्डिंग हमें कोई भी कैमरा को animate करना है तो कैसे यूज़ करते हैं वो बताऊंगा दोस्तों। तो नेक्स्ट वीडियो में हम लोग मिलते हैं कि मोशन पाथ के साथ कैमरे को कैसे animate करते हैं। ये भी बहुत ही यूज़फुल हमारा कमांड होता है। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में। Thank you दोस्तों।